बात करें सरसों के बाद यहाँ से अगर सोयाबीन की, तो देख रहे हैं कि सोयाबीन का अक्टूबर वायदा इकसठ सौ के ऊपर कारोबार करता हुआ नज़र आ रहा है, बासठ सौ का हाई लगा चुका है। हम देख रहे हैं कि सोयाबीन के अंदर आज एक बार फिर से तेज़ी बनती हुई नज़र आई है। अक्टूबर वायदा के अंदर सवा दो फीसदी की तेज़ी है। रिफाइंड सोया तेल तेरह सौ सोलह पर है। आपको बता दें कि सरसों का, सरसों की किल्लत अभी भी महसूस की जा रही है और बारिश की गतिविधियाँ एक बार फिर से तेज हुई हैं, जिसकी वजह से किसानों की जो सोयाबीन है वो एकदम से ख़राब होती हुई नज़र आई है। जो खेतों में खड़ी हुई सोयाबीन थी किसानों की, जो वो अब कटाई करके मंडी में लाने वाले थे, अब वो बारिश से तबाह हो गई है। कई जगहों पर सूखे की वजह से हुआ है, कई जगहों पर अतिवृष्टि की वजह से हुआ है। सोयाबीन को नुकसान ही हुआ है इस समय, इस बार भी। और रकबा बता रहे हैं कि लगभग पिछले साल के मुकाबले लगभग समान होता हुआ नज़र आया है, लेकिन किसानों का मानना है कि रकबा घटता हुआ नज़र आया है, क्योंकि बीज इतना था ही नहीं कि बुआई इतनी की जा सके, और अगर बीज इतना होता तो किसान ऐसा मुद्दा ही नहीं उठाते। और कुछ मंडियों में ये भी सुनने को आया है कि जो व्यापारी हैं, जो मंडी व्यापारी हैं, वो किसानों को अच्छा दाम नहीं दे रहे हैं सोयाबीन का। अब वो कैसे खेल कर रहे हैं वो मैं आपके साथ बता देता हूँ, आपके साथ जानकारी साझा कर देता हूँ। पहले हम देखते हैं कि सोयाबीन की जब बिजाई का टाइम होता है, बुआई का वक्त समय था, तब किसानों के पास सोयाबीन का बीज उपलब्ध नहीं था। बीज क्यों उपलब्ध नहीं था? क्योंकि लगातार पिछले कुछ वर्षों से सोयाबीन की जो फसल है वो भारी बारिश की वजह से तबाह होती हुई नज़र आ रही थी, ख़त्म होती हुई नज़र आ रही थी। तो खपत के लिए भी इतना नहीं बचता था और ना ही बुआई के लिए। और जो बुआई जिससे होती रही, बुआई के लिए जो बचता था वो भी अच्छी क्वालिटी का नहीं बच रहा था। वही इस बार भी होता हुआ नज़र आया। इस बार जो बीज था सोयाबीन का वो बुआई के लायक नहीं था, लेकिन तब भी बुआई की गई और किसानों ने महंगा बीज खरीद कर, जो कि ब्लैक मार्केटिंग हो रही थी सोयाबीन के बीजों की, किसानों को बीज काफ़ी महंगे दरों पर दिया गया था। किसानों ने तीन गुना तक दाम भर के सोयाबीन के बीज खरीदा, उसकी बुआई करी और तब सोयाबीन के जो दाम थे वो ऊंचे थे, बोले जा रहे थे। सोयाबीन के सोयाबीन के बुआई के वक्त सोयाबीन की जो कीमतें थी वायदा बाज़ार में तेज़ी देखने को मिली थी उस समय। लेकिन फिर जब ये मार्केट में सेंटिमेंट्स बने कि सोयाबीन का रकबा कम हो सकता है और सोयाबीन की बिजाई के लिए सोयाबीन के बीजों की किल्लत है, तब सरकार ने सोयाबीन का कहीं से किसानों के लिए इंतज़ाम नहीं किया था कि जो सरकार है किसानों को बीज दे दे या फिर कहीं से इंपोर्ट करा ले, तब सरकार ने आयात नहीं किया।
और किसानों ने उस समय महंगा बीज खरीद कर बुआई कर ली। लेकिन अब सर्वेस भी किए जा रहे हैं सोयाबीन के खेतों के, आयात भी किया जा रहा है और अब ये बताया जा रहा है कि सोयाबीन की बुआई का जो रकबा है वो पिछले साल के मुकाबले लगभग समान हो गया है। ये उस समय की ये अब बताया जा रहा है जब किसान अपनी उपज लेके सोयाबीन की मंडियों में लेकर पहुंच रहा है बेचने के लिए। तब नहीं बताया था जब किसान समय, जब किसान बुआई कर रहा था सोयाबीन की, उस समय फंडामेंटल्स तेजी की बना दिए थे। लेकिन जब किसान अपनी उपज सोयाबीन की मंडियों में लेकर पहुंच रहा है बेचने के लिए, तब हर चीज़ में बता दी जा रही है कि आयात भी किया जा रहा है, सरकार आयात भी कर रही है सोयाबीन का, और जो सोयाबीन का आयात भी कर रही है सरकार, और दूसरा जो रकबा है, रकबे के भी जो फिगर्स हैं, जो आंकड़े हैं, वो भी पहले साल के मुकाबले ठीक-ठाक ही बता दिए जा रहे हैं। पहले कम बताए थे, किसानों ने महंगा बीज लेकर बुआई कर ली, किसानों से पहले बुआई करवाई गई महंगे बीज खरीदवा कर, अब उन, उनकी जो उपज है वो सस्ते दामों में खरीदी जा रही है। पहले तो कुछ मंडियों में किसानों से सुबह के वक्त तक ठीक-ठाक दाम पर सोयाबीन खरीदी जा रही थी, लेकिन फिर बाद में व्यापारियों की साजिश हुई कि दाम थोड़े कम करते हैं और फिर उसके बाद मंडियों में किसानों की सोयाबीन की उपज के दाम कम कर दिए गए। जो सोयाबीन पाँच हज़ार सात हज़ार की दर से खरीदी जा रही थी, उसी के दाम पैंतीस सौ रुपये चार हज़ार रुपये क्विंटल कर दिए। इस पर काफ़ी मंडियों के अंदर सुनने में आया कि किसानों ने विरोध जताया है, मंडियां का गेट बंद भी किया था और फिर जो किसान, जो मंडी अधिकारी थे उन्होंने व्यापारियों के बीच और किसानों के बीच सुलह करवाई थी कि आपस में मिलके काम करें, और फिर वही सोयाबीन जो पैंतीस सौ चार हज़ार रुपये पर खरीदी गई थी वो फिर से पाँच हज़ार सात हज़ार पर खरीदी जाने लगी, और ये वही क्वालिटी की सोयाबीन थी जो किसानों ने सुबह के टाइम बेची थी, पहले बेची थी। तो फ़र्क कुछ नहीं था, फ़र्क सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाने का था। किसान मेहनत करके कमाना चाहते हैं, बाकी लोग किसानों की मेहनत खाना चाहते हैं, जिसकी वजह से हमने सोयाबीन की कीमतों में अभी एक उठापटक का माहौल आते हुए देखा है। जो बिचौलिए होते हैं वो सारा मुनाफा हड़पना चाहते हैं, किसान उसे सस्ते में खरीद कर आगे तेज़ी में बेच देते हैं कि जब तेज़ी आती है, क्योंकि किसानों को अगली बुआई करनी पड़ती है, अगली फसल की, उन्हें अपना घर चलाना है, नकदी की कमी रहती है, जिसकी वजह से किसानों की मजबूरी हो जाती है कम दाम पर अपनी फसल को बेचना। लेकिन जो बिचौलिए होते हैं, बैग ठीक-ठाक रहती है, पैसा भी ठीक-ठाक रहता है, तो स्टॉक कर पाते हैं और तेज़ी में वो निकाल देते हैं। किल्लत महसूस करवा के जब तेज़ी दाम तेज़ हो जाते हैं तब अपनी जो उपज है किसानों से खरीदी हुई वो निकाल देते हैं। तब जो उपभोक्ता है, आप जैसे और हमारे जैसे, उनको ये तेज़ी का दाम झेलना पड़ता है किसानों के साथ-साथ। तो जो सरकार है, सरकार को इस पर कोई एक्शन उठाना चाहिए। आप अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो ये बात सरकार तक ज़रूर पहुंचाएं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें।